Bigg Boss 18 जी हाँ दोस्तों, Vivian Dsena उभर के आ रहे हैं बिग बॉस के घर में। सब डर चुके हैं Vivian Dsena से। कोई भी पंगा नहीं लेना चाहता है। Vivian Dsena की आवाज़ ही बहुत काफ़ी है घर में दहाड़ने के लिए। यहाँ तक कि हेमा शर्मा जो है, जो जेल के अंदर है, Vivian Dsena को अपना राजा भाई बना लिया। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि Vivian Dsena जो है वो ऑलरेडी टॉप टू सिलेक्टेड है ना तो सब लोग उसको अब उसके साथ अच्छा बना के रखना चाहेंगे। यहाँ तक कि Vivian Dsena ने चाहत पांडे को भी एक्सपोज कर दिया है। किस तरीके से चाहत पांडे जो एक मुद्दा बनाना चाहती थी बेड को लेके, वो जो है लड़कों के साथ सोना नहीं चाहती है। भाई तो फिर इस शो में क्यों आई है तू, है ना? इस शो में तो ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि तुम इसके साथ सोना नहीं सकता, इसके साथ नहीं सो सकती, इसके साथ तुम्हारा ऐसा कुछ नहीं लिखा हुआ है दोस्तों इस शो में। इस शो में आए हो तो तुम्हें बेड शेयर करना पड़ेगा, चाहे वो लड़का हो या लड़की, या इस शो में सब बराबर है। पिछले सीजन्स में भी सब एक साथ सोए थे। अगर आपको प्यार होता है तो आप दिखाओ, पर्सनालिटी रियल दिखाओ, फेक चीज मत करो बिग बॉस के घर में। चाहत पांडे जो है वो फेक करना चाह रही है जानबूझ के। वो पहले दिन ही देखा ना, अरे यहाँ पर एसी है, गीजर है, ये सब कर रही थी वो, तो वो जानबूझ के जो है वो दिखावा कर रही है। बेड को लेके भी वो दिखावा कर रही है कि वो करणवीर के साथ नहीं सोना चाहती है ना, उसको उसके घर वाले देखेंगे तो बुरा मानेंगे। सलमान सर इसमें जरूर क्लास लेंगे इसकी, क्योंकि ये कैसा बात हुआ भाई, ये कोई नाइन्टीज नाइन्टी का जमाना है क्या, नहीं सो सकता लड़का लड़की घर में एक साथ, तो फिर तुम भाई चले जाओ। चुम दरंग को देखो, वो तो कंफर्टेबल है सबके साथ, वो सोती है, है ना। चुम दरंग थोड़ा फॉरेन कल्चर को अडेप्ट कर चुकी है वो, तो वो अच्छी है ऐसे। मुझे लगता है वो टिकेगी अगर वो दिखना पड़ेगा उसको गेम में, है ना, खेल में आना पड़ेगा। अगर वो खेल गेम में नहीं दिखेगी ना, पॉइंट ऑफ व्यू नहीं दिखेगी, बात नहीं करेगी, तो वो फिर नहीं दिखेगी, वो आउट हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर जो ये Vivian Dsena है, उन्होंने सबकी खटिया खड़ी करके रखी है, सब डरे हुए हैं Vivian Dsena से, और विनर क्वालिटी है ना Vivian Dsena का, इसीलिए तो वो इतना साल से शो ऑफर हो रहा है, वो नहीं आ रहे, क्योंकि अगर वो आते हैं, अगर वो आएंगे, वो चाहते कि वो जीते, है ना, और क्लियर विनर भी लग रहा है मुझे Vivian Dsena. Salman sir भी काफी सपोर्ट करते हैं उनको, लेकिन आगे आगे देखते गेम में क्या होता है। फिलहाल Vivian Dsena जो है वो आतंक मचा के रखा है घर में, सबके सब। करणवीर तो दोस्त ही बन गए, करणवीर जो है वो दोस्त बन गए Vivian Dsena के, क्योंकि उसको पता चल गया Vivian जो है वो स्ट्रॉन्ग कंटेंडर है और बहुत खुद खुद कर रहा है वो सब कुछ, चाय वाय बना रहा है ये वो। और हेमलता जो हेमा शर्मा है जेल के अंदर बैठी है, वो भी Vivian के साथ है अभी।
और सभी राशन वो दे रही है हेमा शर्मा जो है, हेमा शर्मा और बग्गा, तजिंदर बग्गा जो है वो राशन डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं ना, उनके पास राशन चला गया है जेल में, तो वो लोग दे रहे हैं। और ये बोल रहे हैं कि एक दूध का पैकेट खत्म होगा तभी दूसरा दूध का पैकेट अंदर बाहर भेजूँगी मैं, बाहर आएगा जेल से बाहर, है ना। फिलहाल जेल वालों को बहुत बड़ी पावर दी गई है राशन वाला, जी हाँ। और आगे देखते हैं क्या होता है। जिम तो अभी बाहर खुले में खुले में जिम कर रहे हैं लोग, कोई अलग सेक्शन नहीं है। नायरा भी अच्छी कर रही है, लेकिन विवेन जो है भैया सबके ऊपर थ्रेट बन चुके हैं। चलिए आगे और भी बात करता हूँ मैं, चलिए thank you.